तो दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती का नया notification जारी हो चुका है। notification आपके सामने है। कुल मिला के देखा जाए तो यहाँ पर जो पदों की संख्या है वो उनहत्तर हज़ार सात सौ छः सौ हो रही है, लेकिन पद कम हो चुके हैं। ये जो विज्ञप्ति है ये पहले तैयार हुई होगी और आपको पता ही है कि एक दो दिनों के अंदर ही पदों की संख्या में कुछ सुधार हुआ है, जिसमें कक्षा छः से लेकर आठ तक के पद जो कि यहाँ पर सो रहा है इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी, इसमें कुछ संशोधन किया गया है। अब जो पदों की संख्या है वो सोलह हज़ार एक सौ चालीस है। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि सोलह हज़ार एक सौ चालीस पदों पर कक्षा छः से आठ तक के लिए ये विज्ञापन जारी हुआ है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कि गणित और विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत और उर्दू, इसमें से किसी भी एक विषय से या एक पेपर से आप फॉर्म भर सकते हैं। जनरल के लिए कुल पदों को अगर जोड़ा जाए तो गणित और विज्ञान में जो पद यहाँ पर सो रहे हैं फ्रेंड्स, ये इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी के मुताबिक है, तो मुझे लग रहा है पदों की संख्या थोड़ी कम होगी। एग्जैक्ट फिगर जो है एक दो दिनों में आ जाएगा तो मैं आपको सूचित कर दूंगा। चैनल को बस आप सब्सक्राइब रखिए। तो गणित और विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत और उर्दू, तो इतने यहाँ पर पेपर दिए गए हैं। कुल छः पेपर हैं, किसी भी एक पेपर से आप आवेदन कर सकते हैं। गणित विज्ञान के लिए बस एक ही पेपर है, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। ये गणित विज्ञान के लिए कोई अलग अलग पेपर नहीं है। अभी तक जो जानकारी मिल रही थी उसमें और अब ये वास्तविक जानकारी है कि गणित और विज्ञान का पेपर एक ही होगा। इसका इसके अलावा जो पेपर है सामाजिक विज्ञान का है, हिंदी का है, अंग्रेजी, संस्कृत और उर्दू का पेपर है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे तो कक्षा नौ दस के लिए कुल यहाँ पर हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, अरबी, फारसी, बंगला, जो भी आपका पेपर होगा उसमें आप आवेदन कर पाएंगे। ललित कला, नृत्य, शारीरिक शिक्षा, मैथिली, संगीत। ठीक है, तो यहाँ पर पदों की संख्या आपको शो हो रही है, जैसे कि हिंदी में जनरल के लिए तेरह सौ चौंसठ पद हैं, अंग्रेजी में जनरल तेरह सौ छिहत्तर पद हैं और बाकी जो यहाँ पर विषयवार पद हैं उसको आप चेक कर लीजिएगा notification में। notification आपको ऑफिशियल वेबसाइट के साथ साथ हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी देखने को मिल जाएगी। कक्षा नौ दस के लिए विशेष विद्यालय अध्यापकों के लिए कुल दो सौ सत्तर पद हैं। पदों की संख्या आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। उच्च माध्यमिक विद्यालय वर्ग यानी कि कक्षा ग्यारह बारह के लिए जो विद्यालय अध्यापकों के लिए कुल पद हैं वो अट्ठारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर पद हैं। यहाँ पर कौन कौन से विषय हैं तो जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन शास्त्र, गणित, भौतिकी, अर्थशास्त्र, भूगोल, इतिहास, गृह विज्ञान, संगीत, दर्शन, राजनीति, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज, एंटरप्रेन्योरशिप, अरबी, बंगला, भोजपुरी, कंप्यूटर विज्ञान। इसके अलावा अंग्रेजी, हिंदी, मगही, मैथिली, पाली, फारसी, संस्कृत और उर्दू। ठीक है, तो विषयवार जो यहाँ पर बंटवारा हुआ है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किसको कितनी सीटें मिली हुई हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पर अनिवार्य अर्हता के बारे में। तो आप भारत के किसी भी राज्य से हो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार के द्वारा समय समय पर जो शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है, जैसे कि या तो CTET का पेपर टू पास हो आप, या फिर बिहार टीईटी का पेपर टू पास हो, ये कंपलसरी है। साथ ही साथ जो शैक्षणिक यानी कि जैसे कि स्नातक में जो जो विषय आपके होंगे, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए, और प्रशैक्षणिक यानी कि जैसे कि अगर जूनियर में आप आवेदन कर रहे हैं तो बीएड और बीटीसी दोनों चलेंगे। अगर आप टीजीटी पीजीटी में आवेदन कर रहे हैं कक्षा नौ दस ग्यारह बारह में तो बीएड कंपलसरी है। तो वो चीज़ें यहाँ पर होनी चाहिए। एक बात यहाँ पर और भी दिया गया है कि CTET अपीयरिंग वाले इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे फिलहाल नोटिफिकेशन के मुताबिक, क्योंकि यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आहूत शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो। यहाँ पर अपीयरिंग वालों को या उनके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। उत्तीर्ण हो लिखा गया है, इसका मतलब जो पास होंगे बस वही आवेदन कर पाएंगे। जो अभी परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए यहाँ पर अभी फ़िलहाल अवसर नहीं है। अगर भविष्य में कोई जानकारी होती है, रास्ता खुलता है, तो आपको जानकारी इसी चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करें। माध्यमिक विद्यालय के अध्यापकों, विशेष विद्यालयों के अध्यापकों के लिए S T T paper one, यानी कि अगर आप नौवीं दसवीं में आवेदन, साफ साफ बताता हूँ आपको कि अगर सिक्स टू एट में आपको आवेदन करना है तो आप CTET या बिहार टीटी का पेपर टू पास आउट होंगे। नौवीं दसवीं का अगर आवेदन आप आवेदन करना चाहते हैं तो बिहार की जो एस टी टी की परीक्षा होती है पेपर वन, वो आप पास आउट होने चाहिए। ग्यारहवीं बारहवीं में अगर आवेदन करना चाहते हैं तो बिहार में जो एस टी टी की परीक्षा होती है पेपर टू, ये पास आउट आपका होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा कि CTET में कितने अंक चाहिए, तो शिक्षा विभाग के पत्रांक पाँच सौ बयासी दिनांक सोलह सत्रह जून सत्रह जून दो हज़ार तेईस के आलोक में स्पष्ट किया जाता है कि CTET अभ्यर्थियों के लिए बिहार टीईटी दो हज़ार सत्रह के लिए लागू प्रावधान के अनुसार अगर जनरल मेल है, ठीक है, जनरल मेल कैंडिडेट के लिए साठ प्रतिशत यानी कि नब्बे अंक चाहिए। वहीं पर जनरल फीमेल और साथ ही साथ पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और सामान्य कोटि की महिला यानी कि जनरल फीमेल को पचपन प्रतिशत यानी कि बयासी अंक पर भी आप आवेदन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि अगर अदर स्टेट की महिला अभ्यर्थी हैं, जनरल कैंडिडेट हैं, अदर स्टेट की महिला अभ्यर्थी जनरल कैंडिडेट, तो वो बयासी अंक पर भी आवेदन कर पाएंगी। यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया है, आप खुद ही देख सकते हैं पेज नंबर पाँच पे, और ये पैरा नंबर तीन के अंतर्गत आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। वहीं पर बताया जा रहा है कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और निःशक्त कोटि के उम्मीदवारों को पचास प्रतिशत यानी कि केवल पचहत्तर अंक पर ही जो है आवेदन का अवसर मिल जाएगा। और ये बात बिल्कुल समझ लीजिए आप कि जो जनरल मेल हैं केवल उन्हीं को नब्बे अंक चाहिए, ठीक है। जनरल फीमेल को बयासी अंक पर ही अवसर यहाँ पर मिल रहा है। बाकी डिटेल्स आप यहाँ पर खुद भी चेक कर सकते हैं।
अब बात करते हैं विद्यालय अध्यापक के स्नातक कोट यानी कि कक्षा छः से आठ मध्य विद्यालयों में स्नातक कोट कक्षा छः से आठ के विद्यालयों अध्यापक की विषयवार निम्न पद। तो गणित और विज्ञान विद्यालय अध्यापक ये पहला पद हो गया, दूसरा हो गया सामाजिक विज्ञान, तीसरा हो गया भाषा विद्यालय अध्यापक। तो तीन तरीके के पद यहाँ पर होंगे, ठीक है। न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता ये क्या होनी चाहिए, तो स्नातक होना चाहिए, ठीक है, स्नातक होना चाहिए। स्नातक के साथ साथ अगर डिप्लोमा है जैसे कि बीटीसी वगैरह तो चलेगा, या फिर बीएड है तो भी चलेगा, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ टीटी का पेपर टू जो है ये पास होना ज़रूरी है, इतना आप लोग ध्यान रखिए। और यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा भी दिया गया है, शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा विशेष शिक्षा एवं बीएड विशेष शिक्षा के लिए केवल भारतीय पुनर्वास परिषद आरसीआई द्वारा मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रम ही मान्य होगा। वर्ग कक्षा छः से आठ के भाषा विषय के विद्यालय अध्यापक के लिए स्नातक स्तर पर प्रतिष्ठा ऑनर्स आनुषंगिक सब्सिडरी विषय के रूप में संबंधित भाषा पठित हो, ठीक है। आप समझ रहे हैं ना, यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि अगर भाषा विद्यालय या भाषा शिक्षक आप बनना चाहते हैं तो स्नातक स्तर पर प्रतिष्ठा या आनुषंगिक विषय के रूप में संबंधित भाषा आपने पढ़ी हुई हो। यहाँ पर देखिए एसएसटी के लिए क्या है कंडीशन। कक्षा छः से आठ के सामाजिक विज्ञान विषय के लिए विद्यालय अध्यापक के लिए स्नातक स्तर पर यानी कि ग्रेजुएशन लेवल पर इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान में से कोई दो विषय स्नातक स्तर पर पढ़ा हुआ हो तब आप एसएसटी के लिए आवेदन कर सकते हैं सोशल साइंस के लिए। वर्ग छः से आठ के गणित और विज्ञान विषय के लिए स्नातक स्तर पर गणित, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान में से कोई दो विषय आपने पढ़ा हुआ है तो गणित विज्ञान के लिए आप आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप लोग ध्यान से देख लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो सामान्य विषयों के लिए कक्षा नौ दस तक के विद्यालय अध्यापक के लिए आवश्यक शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता। सिंपली समझिए कि नौ दस में अगर आपको आवेदन करना है तो स्नातक होना चाहिए और बीएड होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ आपके पास S T T paper one pass out होना चाहिए, Bihar S T T paper one, ये ध्यान रखिए आप लोग। बाकी जो है आप देख सकते हैं कि कक्षा ग्यारह बारह के लिए क्या एलिजिबिलिटी है। तो ग्यारह बारह में अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास क्या होना चाहिए, परास्नातक होना चाहिए प्लस बीएड होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आयु सीमा के बारे में कि आयु सीमा की जो गणना होगी वो एक अगस्त 2023 से होगी। जूनियर के लिए न्यूनतम उम्र 18 साल है और बाकी जो हैं टीजीटी पीजीटी के लिए नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं के लिए न्यूनतम उम्र 21 साल है।
और यहाँ पर जो जनरल मेल कैंडिडेट होगा, जनरल मेल, उसकी जो मैक्सिमम एज है वो thirty year, thirty seven year, thirty seven, सैंतीस वर्ष। पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़े वर्ग की महिला और अनारक्षित महिला के लिए चालीस वर्ष, यानी कि ऐसा समझिए कि आप अगर फीमेल कैंडिडेट हैं तो चालीस साल तक आवेदन कर सकती हैं, जनरल फीमेल भी, ठीक है। इसके अलावा बाकी जो है, जो बिहार के अभ्यर्थी हैं अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के, उनके लिए उम्र सीमा बयालीस साल है। चयन प्रक्रिया के बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है, जैसे कि यहाँ पर आप देख लीजिए खुद ही कि जूनियर के लिए क्या प्रावधान किया गया है। केवल एक पेपर होगा एक सौ पचास अंकों का, उसमें जो पहला भाग होगा उसमें तीस प्रश्न होंगे, दूसरा भाग जो होगा चालीस प्रश्न होंगे जीएस का, तीसरा भाग जो होगा उसमें अस्सी प्रश्न होंगे आपके सब्जेक्ट से। ढाई घंटे का पेपर होगा, कुल एक सौ पचास अंक का पेपर होगा। तो ये जो पेपर होगा कक्षा छः से आठ के बारे में बात कर रहे हैं, ये तीन भागों में होगा, भाग एक, भाग दो, भाग तीन। भाग एक में भाषा अर्हता के लिए अंग्रेजी से कुल मिला के आठ प्रश्न, बाकी हिंदी, उर्दू या बंगला में से कुल बाईस प्रश्न होंगे। तीस प्रश्नों में नौ अंक आपको, यानी कि नौ प्रश्न आपको सही करने हैं, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। भाग दो ये चालीस प्रश्नों का सेट होगा जिसमें जीएस के प्रश्न होंगे। भाग तीन में आपका क्या होगा कि अस्सी प्रश्न होंगे आपके विषय से संबंधित। तो जैसे कि गणित और विज्ञान के लिए एक पेपर होगा, सामाजिक विज्ञान के लिए दूसरा पेपर, हिंदी, उर्दू, संस्कृत तथा अंग्रेजी। तो इसमें से कोई भी एक पेपर का चुनाव आप कर सकते हैं। गणित और विज्ञान के लिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मैं पुनः बता रहा हूँ, गणित और विज्ञान के लिए जो प्रश्न होंगे वो मतलब बटे हुए रहेंगे। एग्जैक्टली जो फिगर है यहाँ पर फिगर आउट नहीं किया गया है, लेकिन उम्मीद रखिए कि चालीस प्रश्न गणित के, चालीस प्रश्न विज्ञान के रहेंगे गणित विज्ञान वाले पेपर में, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे कक्षा नौ दस के लिए तो जो पेपर होगा वो एक सौ पचास अंकों का होगा। सेम वही पैटर्न है इसमें भी, मतलब कि तीस अंक का जो है वो भाषा अर्हतांक होगा, चालीस प्रश्न जीएस के होंगे और सब्जेक्ट से अस्सी प्रश्न होंगे। तो बस लेवल यहाँ पर थोड़ा सा चेंज होगा, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पर आपके लिए कक्षा ग्यारह बारह के लिए भी है, कोई विशेष बदलाव इसमें देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि Syllabus में जो ये पीडीएफ है ये मैं Telegram channel study with Gyan Prakash पर भेज दूंगा, आप लोग एक बार जाके पढ़ लेंगे, हर बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। फीस कितनी लगेगी तो साढ़े सात सौ रुपये फीस, ये मान के चलिए कि साढ़े सात सौ रुपये फीस आपको देनी पड़ेगी। जो बिहार के अभ्यर्थी हैं उनको छूट मिल सकती है। आवेदन कब से शुरू हो रहे हैं तो पाँच नवंबर से शुरू हो रहे हैं, पच्चीस नवंबर लास्ट डेट है। ध्यान दीजिएगा कि इसके बाद आपको कोई भी करेक्शन के लिए विंडो ओपन नहीं होगी, तो आप जो भी करें बहुत ही सोच समझ कर करें, ठीक है। और ये notification आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो दोस्तों अगर कोई भी बिंदु आपको समझ में नहीं आया है तो नीचे कमेंट करिएगा, निश्चित रूप से मैं उसका समाधान करूंगा। इन शॉर्ट यही notification है, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Please do like and share और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.